Xiaomi ग्लोबल मार्केट में अपने स्मार्टफोन 13 सीरीज को लॉन्च करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। ग्लोबल मार्केट के लिए Xiaomi 13 सीरीज में बेसिकली हमें तीन स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे, Xiaomi 13, 13 Pro और एक फ़ोन होगा Xiaomi का 13 Pro, Xiaomi 13 Lite, Lite करके आएगा। हालांकि ऑफिशियल लॉन्च डेट से पहले इस वाले फ़ोन को एक जर्मन रिटेलर की वेबसाइट पे स्पॉट किया गया है। बेसिकली पूरी की पूरी इंटायर सीरीज हमें छब्बीस जनवरी, छब्बीस फरवरी, छब्बीस फरवरी 2023 को ग्लोबल मार्केट में देखने को मिल सकती है। हालांकि उससे पहले Xiaomi 13 Lite को एक जर्मन के रिटेलर वेबसाइट पे स्पॉट किया गया, जिससे इसके कुछ फ्यू जो प्राइमरी Specifications है वो स्पॉट किया गया। बताया जा रहा है इस वाले फ़ोन में एक 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर के साथ स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन वाला प्रोसेसर होगा। साथ के साथ इतना नहीं, इसी फ़ोन में हमें पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी भी देखने को मिल सकती है। हालांकि लिस्टिंग से एक बार फिर से ये कंफर्म हो चुका है कि Xiaomi 13 Lite में स्नैपड्रैगन क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन वाला प्रोसेसर ही मिलेगा। अगर आपको याद न हो तो आपको बता दूं, इस वाले फ़ोन को बहुत पहले गूगल प्ले कंसोल पे भी स्पॉट किया गया था, जिसमें एक बार फिर से इसमें यही स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन वाला प्रोसेसर देखने को मिला। हालांकि प्ले कंसोल की लिस्टिंग में कुछ और स्पेस के कुछ और Features निकले थे और साथ के साथ जर्मन रिटेलर की जो वेबसाइट थी वहाँ पे भी जो कुछ Features निकले, बताया ये जा रहा है इसमें एक 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी और एक 32 मेगापिक्सल की सेल्फी के साथ एक पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी भी स्पॉट की गई है। तो मतलब बेसिकली जो इसके Specifications होंगे वो नॉट मोर देन, मतलब एक तरह से ये कहा जा सकता है कि ये सफिशिएंट Specifications हमें देखने को मिल सकते हैं Xiaomi की 13 Lite में। हालांकि इसका जो प्राइस होगा वो मेरे हिसाब से उम्मीद से ज़्यादा होगा। इंडिया लॉन्च डेट के बारे में फिलहाल अभी क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है कि क्या पता हो सकता है, क्योंकि इंडिया में Xiaomi के ना कुछ हालात थोड़े से बद से बदतर भी नजर आ रहे हैं। लिस्टिंग से कुछ और Specification स्पॉट किए गए, जैसे बताया जा रहा है कि Xiaomi 13 Lite में एक हमें AMOLED डिस्प्ले के साथ एक 67 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल सकता है। साथ के साथ इस वाले फ़ोन में डॉल्बी डॉल्बी विजन कंटेंट के साथ इसमें डॉल्बी विजन ऑडियो का भी सपोर्ट हमें देखने को मिल सकता है। तो बात करेंगे Xiaomi 13 Lite के बारे में कि आखिर क्या नया होगा, क्या कुछ कितना दमदार होगा और आखिर कैसा ये परफॉर्म करेगा लॉन्च होने के बाद। लेकिन एक चीज़ और परफॉर्म हो सकती है, वो इस चैनल की सब्सक्राइब बटन। तो नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर देना। लिस्टिंग के हिसाब से इस वाले फ़ोन के कुछ Specifications भी स्पॉट हुए हैं। बताया ये जा रहा है कि अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो इस वाले फ़ोन में एक full H D plus resolution की डिस्प्ले 403 पी पी आई के साथ एक 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ 6.55 इंच की एक एमोलेड वाली डिस्प्ले देखने को मिल सकती है। साथ के साथ स्नैपड्रैगन सेवन जेन वाला सेवन जेन वन प्रोसेसर के साथ इसमें एक आठ जी बी की रैम भी स्पॉट की जा रही है। साथ के साथ बताया ये जा रहा है कि इसमें एक one twenty hertz one twenty eight G B की इंटरनल स्टोरेज के साथ इस वाले फ़ोन के दर्शन पॉसिबली देखने को मिलेंगे। लिस्टिंग में एक ये भी क्लियर कहा जा रहा है कि ये फ़ोन एंड्रॉयड 12 पे बूट करेगा। अगर ये सब कुछ सही है तो काफ़ी निराशाजनक भी हो सकता है, क्योंकि आज की डेट में सारे के सारे फ़ोन जो नए लॉन्च हो रहे हैं वो एंड्रॉयड 13 पे बूट कर रहे हैं। और ये फ़ोन अगर एंड्रॉयड 12 पे बूट करेगा तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही दुख की बात होगी और Xiaomi के लिए दुख की घड़ी भी हो सकती है। साथ के साथ हमारे लिए तो दुख दर्द पीड़ा भी सब कुछ हो सकते हैं, मतलब ख़त्म, बाय बाय टाटा। हालांकि ऑनलाइन लिस्टिंग से ये भी कंफर्म किया जा रहा है कि इसमें 50 मेगापिक्सल प्राइमरी के साथ एक ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप होगा और साथ के साथ इस device पर एक उच्च रेजुलेशन के साथ 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और एक 2 मेगापिक्सल के डेप्थ सेंसर का भी सपोर्ट देखने को मिल सके, यानी इन दोनों का साथ होगा। हालांकि ये भी बताया जा रहा है कि इसमें 32 मेगापिक्सल की सेल्फी भी स्पॉट की गई है, तो मतलब सेल्फी सही सही से देखने को मिल सकती है। लिस्टिंग के हिसाब से ये भी कहा जा रहा है कि इस वाले फ़ोन में एक पाँच हज़ार एम एच की बैटरी होगी और एक U S B type C port के साथ लगभग लगभग 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट हो सकता है। हालांकि इस वाले फ़ोन के कुछ डायमेंशंस वगैरह भी स्पॉट किए गए हैं, जैसे कि इसका वेट लगभग one ninety one seventy one gram का हो सकता है और इस सेवन पॉइंट नाइन एम एम की थिकनेस पे ज़रूर बेस्ड होगा। साथ के साथ इसमें कुछ और स्पेसिफिकेशन जैसे कि ये डुअल सिम होगा जिसमें एक ई सिम भी हो सकता है जो कि फाइव जी होंगे, ब्लूटूथ 5.2 होगा और साथ के साथ इसमें एन एफ सी वगैरह का भी सपोर्ट होगा। साथ के साथ ये भी कहा जा रहा है इस वाले फ़ोन में डॉल्बी एटमॉस और डॉल्बी विजन कंटेंट का भी सपोर्ट देखने को मिल सकता है। ओवरऑल हिसाब से ये देखा जाए कि फ़ोन में जो specifications देने की कोशिश की गई है वो बहुत ही तगड़ी तगड़ी दी गई हैं, बस ये देखना होगा कि इसकी प्राइस क्या हो सकती है। हालांकि इसके कुछ प्राइसेस को भी लीक किया गया, मतलब वेबसाइट पर जब लिस्ट हुआ था तो उसमें इसके प्राइसेस को भी बताया जा रहा है। कहा जा रहा है कि eight G B RAM and one twenty eight G B storage का जो प्राइस होगा वो लगभग लगभग चवालीस या पैंतालीस हज़ार के आसपास हमें ग्लोबली देखने को मिल सकता है। वैसे आप लोगों के क्या विचार है Xiaomi 13 Lite के बारे में, क्योंकि इंडिया में अभी फ़िलहाल न्यूज़ कुछ सही नहीं आ रही है, क्योंकि पहले भी इस वाले फ़ोन्स के बारे में मैंने Xiaomi 13 सीरीज़ के बारे में वीडियो कहा था कि ये जो रिपोर्ट्स आ रही थी कि ये 2023 के फर्स्ट क्वार्टर में देखने को मिल सकती है, लेकिन अभी तक फ़िलहाल कुछ नहीं हुआ है। तो इंडिया को लेके थोड़ा सा मैं चिंतित हूँ कि पता नहीं क्या हो सकता है। बाकी ग्लोबली ये ज़रूर देखने को मिलेगा कि आखिर क्या प्राइसेस होगी Xiaomi की 13 सीरीज़ की। बाकी आप लोग के क्या विचार है इस 13 सीरीज़ को लेके, नीचे कमेंट सेक्शन में मन की बात लिख के ज़रूर बता देना। बाकी अगर आप कोई सस्ता सा और सुंदर टिकाऊ ट्रू वायरलेस ईयरबड्स देख रहे हो तो वाला वीडियो आपको इधर मिल जाएगा। बाकी इस वीडियो में आपको कुछ पसंद आया तो लाइक शेयर के सब लाइक शेयर सब्सक्राइब के साथ बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर देना। मेरा नाम है vikas, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and always keep smiling. जय हिंद।